हम बनाने जा रहे हैं आज पुआ, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर रेसिपी है। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप मैदा। एक कप मैदा में एक चौथाई कप डालेंगे सूजी और आधा कप चीनी। चीनी हमको थोड़ी थोड़ी करके इसमें मिक्स करना है। दूध एक कप पूरा इसको तैयार करने में लग जाएगा, पर हमें एक साथ दूध नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके ही मिक्स करना है। इसे मिक्स करते जाइए, जब दूध आप मिलाइए तभी इसको तुरंत अच्छे से मिक्स करिए। इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसे अच्छे से मिक्स नहीं करेंगे तो इसमें लम्स वगैरह पड़ जाएँगे, जिससे हमारे पुए अच्छे नहीं बनेंगे। फिर हमें डालना है थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। एक चम्मच केवड़ा जल। केवड़ा जल की जगह आप इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसे अच्छे से मिक्स करिए। फिर इसे ढककर एक घंटे के लिए रख देना है। उससे हमारी सूजी फूल जाएगी और हमारा जो पेस्ट है वो तैयार हो जाएगा अच्छे से बनने के लिए। एक घंटे बाद इसे बनाना शुरू करते हैं। और पेस्ट को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। अगर ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो जो हमारे पुए होंगे उनका शेप अच्छा नहीं आएगा। फिर एक कढ़ाई में लेना है तेल। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। आप चाहें तो देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। और एक चमचे में थोड़ा थोड़ा पेस्ट लेके उसमें डालते जाइए इस तरीके से। और हमें इन्हें मीडियम टू स्लो फ्लेम पे सेकना है, हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे। इस तरीके से इन्हें निकाल लीजिए। आप चाहें तो एक एक पुआ भी बना सकते हैं और एक चाहें तो एक साथ तीन चार पुए भी बन सकते हैं। मैं अब एक साथ चार पुए डालूँगी। इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा पेस्ट डाल दिया है। अब इन्हें पलट लेंगे।
इन्हें दोनों तरफ से पलट कर अच्छे से सेक लेना, सेक लीजिए। और कभी-कभी पुए के अंदर तेल भर जाता है तो उसको इस तरीके से दबाकर उसका तेल निकाल दीजिए और फिर उसे निकाल लीजिए। बस हमारे पुए बनके तैयार हैं।